हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रिंस है और आप देख रहे हैं KNOWLEDGE WITH PRINCE। आज मैं आपको कुछ वर्ड्स के बारे में बताऊंगा जो कि आप अपने घरों में देखते होंगे लेकिन उनके आपको नाम नहीं पता होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो हमारा पहला वर्ड है वह है स्विमिंग, यानी झूला, यानी जो हम अपने घरों में देखते हैं या हम अपने घरों में लगाते हैं या पेड़ों पे लगाते हैं, उसको हम बोलते हैं स्विमिंग इंग्लिश में, और हिंदी में बोलते हैं उसको झूला। और दूसरे की बात करें तो दूसरा वर्ड आता है हमारा सैक, यानी बोरा, थैला, कट्टा, इस तरह का होता है जो, उसको हम सैक बोलते हैं। उसका आता है हमारा रोलिंग पिन, इसको बोलते हैं बेलन, जो हम अपने घरों में यूज़ करते हैं। उसके बाद आता है विक, विक यानी बत्ती, जो हम अपने पूजा घरों में यूज़ करते हैं इसका दिया जलाने के लिए। और अगला वर्ड आता है हमारा पैराम बुलेटर, बच्चों की गाड़ी, जो बच्चे इसमें हम बच्चों को लेके जाते हैं, झूला झुलाते हैं या बच्चे इसको खेलते इसको लेके, इसको बोलते हैं। और आता है चांडेलियर, चांडेलियर यानी फानुस, जो हमारे घरों में टंगा होता है, जिसको हम, हम अपनी भाषा में झूमर बोलते हैं। अगला वर्ड हमारा आता है स्पिटन, यानी पीकदान, थूकदान जिसे हम बोलते हैं, जो अब तो पता नहीं यूज़ होता नहीं होता, लेकिन पहले ज़माने में इसका जो राजा महाराजा वो यूज़ करते थे थूक फेंकने के लिए, इसे पीकदान बोलते हैं, यानी स्पिटन इंग्लिश में। अगला वर्ड आता है पालम क्वीन, यानी पालकी, यानी जिसमें राजा महाराजा को लेकर जाया जाता था या शादी विवाह होता है, उसको भी पालकी ही बोलते हैं। अगला वर्ड आता है हमारा थ्रेड, थ्रेड यानी धागा, जो हम अपने सिलाई मशीन में या किसी भी कपड़े को सिलने के लिए यूज़ करते हैं। अगले वर्ड की बात करें तो टूथपिक, यानी टूथपिक होता है दांत खोदी, यानी दांत खोदने वाले, यानी दांत को साफ करने के लिए जो हम यूज़ करते हैं स्टिक, उसको बोलते हैं टूथपिक। अगला आता है हमारा मैच स्टिक बोलते हैं, यानी दिया सलाई की तिल्लियाँ, यानी जिसे हम जलाने के काम आता है। उसके बाद आता है मैच बॉक्स, यानी जिसके अंदर हमारी तिल्लियाँ रहती हैं, जिसे हम मैच स्टिक बोलते हैं, उसको तिल्लियाँ बोलते हैं। लेकिन जो बॉक्स होता है हमारा, उसको हम मैच बॉक्स बोलते हैं, जिसके अंदर हमारी तिल्लियाँ होती है, जिसे हम दिया सलाई की डिब्बिया बोलते हैं हिंदी में। उसके बाद आता है अवन, यानी तंदूर, यानी जिसके अंदर हम, हम कोई भी चीज़, तंदूर हो गया, यानी पकाने के, पकाने के काम आता है जल्दी से जल्दी, तंदूर वगैरह। तो अगला वर्ड आता है हमारा सेफ, सेफ यानी तिजोरी, जिसके अंदर हम अपने कुछ भी कीमती सामान रखते हैं। उसके बाद आता है हमें चिमनी, इसको हिंदी में भी चिमनी बोलते हैं और इंग्लिश में भी चिमनी बोलते हैं। उसके बाद आता है विनिंग बैलेंस, विनिंग बैलेंस यानी तराजू, वेटिंग मशीन। उसके बाद हमारा कोल्ड टैप, टैप का मतलब होता है नल और कोल्ड का मतलब ठंडा, और इसको हम पूरा अगर जोड़ेंगे तो कोल्ड टैप यानी ठंडे पानी का नल, ठीक है। तो ये ठंडे पानी का नल को हम बोलते हैं कोल्ड टैप। उसके बाद आता है हॉट टैप, हॉट टैप यानी गर्म पानी का नल। उसके बाद आता है हमारा टैप, टैप यानी आपको बता ही दिया था मैंने, नल या नलका बोलते हैं जिसको हम।
उसके बाद आता है आयरनिंग बोर्ड। आयरनिंग बोर्ड यानी जहाँ पे हम अपने आयरन जो प्रेस होता है उसको हम जिस टेबल पर रखते हैं उसको बोलते हैं आयरनिंग बोर्ड, यानी इस्त्री करने का बोर्ड। फिर आता है आयरन, जिसको हम प्रेस बोलते हैं, इस्त्री बोलते हैं हिंदी में। उसके बाद हम आता है शीट। शीट यानी चादर, चादर जो हम अपने बेड पे बिछाते हैं। उसके बाद हमारा जो अगला वर्ड आता है वो है बुक केस, यानी किताब, किताबों की अलमारी, यानी जहाँ पे हम अपने बुक्स वुक्स रखते हैं। अगला वर्ड जो आता है हमारा वो रग यानी गलीचा। उसके बाद आता है हमारा अगला वर्ड कार्टेंस। कार्टेंस यानी पर्दे, यानी जो हम अपने घरों में टांगते हैं। चेस्ट ऑफ ड्रॉ यानी कपड़े रखने की अलमारी, जिसमें हम अपने कपड़े रखते हैं। इसमें अलग अलग शेप्स होते हैं जिसमें हम अपने अलग अलग मतलब जिसके अलग अलग प्रकार के कपड़े रखते हैं, छोटे बच्चे बड़े बच्चे, मतलब अपने हिसाब से। उसके बाद आता है ब्रूम यानी झाड़ू। उसके बाद आता है स्पिन ड्रायर, कपड़े सुखाने की मशीन जिसमें हम अपने कपड़े सुखाते हैं। कप बोर्ड अलमारी। उसके बाद शेड यानी छप्पर, जो हमारे पुराने घर होते थे उसके ऊपर जो घास फूस टाइप की, उनको बोलते हैं शेड, छप्पर। डोर फ्रेम यानी चौखट, द्वार, जो हमारे घर घुसते वक्त जो हमारे दरवाजे पे जो लगा होता है उसे हमको चौखट बोलते हैं। उसका आता है कोच यानी सोफ़ा। इसको दूसरा वर्ड भी होता है सोफ़ा, जिसको हम हिंदी में भी सोफ़ा ही बोलते हैं, लेकिन इसको हम एक और वर्ड से भी जानते हैं, कोच यानी सोफ़ा। कॉम्ब यानी कंघी। अगला वर्ड आता है कारपेट, दरी, गलीचा, एक ही बात था वो मैंने बताया था आपको, आगे भी आपने देखा था जो आपका आया था वर्ड। उसका आता है बेड स्टैंड, बंक या कोट। इन तीनों वर्डों को एक ही मतलब होता है, चरपाई।